उज्जैन का शिप्रा रेजिडेंसी होटल चर्चा में बना हुआ है। वजह है रेप का आरोप। इंदौर की एक 22 साल की लड़की का आरोप है कि नरेश वालेचा नाम के एक शख्स ने उसके साथ होटल में रेप किया है।
थाने पर एक युवती अपने परिजनों के साथ उपस्थित हुई थी। Indore की युवती है और कपड़े का व्यापार करती है, उसकी रेडीमेड की दुकान है। तो उसने यहाँ रिपोर्ट की थी कि जो Indore में ही एक थोक का व्यापारी है जो जिससे वो कपड़े लिया करती थी अपनी दुकान पर बेचने के लिए। उस व्यापारी ने बताया था कि उसका एक सूरत सूरत का दोस्त है जो उज्जैन आने वाला है, तो वो उससे लेडीज़ वेयर वगैरह जो है सस्ते दामों में दिलवा देगा। तो वो युवती उसकी वो युवती उस थोक विक्रेता के साथ यहाँ पे आ गई उज्जैन में। तो यहाँ पर उज्जैन में शिप्रा रेसिडेंसी होटल में उस युवक ने पहले ही रूम ले रखा था, वहाँ पे उस रूम में ले जाके युवती के साथ बलात्कार किया। उक्त आरोपी को हमने अभी हिरासत में लिया है, उससे पूछताछ की जा रही है और इसको शीघ्र ही न्यायालय में प्रस्तुत करके हम आगे की कार्रवाई करेंगे।
इस पूरे मामले को लेकर होटल के कर्मचारी और अधिकारी भी सकते में हैं। होटल में सुरक्षा के सभी प्रबंध होने के दावे किए जा रहे हैं। सीसीटीवी कैमरे से लेकर सुरक्षा कर्मी भी यहाँ मौजूद हैं, लेकिन इस घटना की भनक तक होटल प्रबंधन को नहीं लग पाई। अब होटल प्रबंधन अपनी ओर से सफाई दे रहा है।
टूरिज़्म के जितने भी मध्य प्रदेश में होटल हैं वो एक उनका एक अपना एक सुरक्षा है और उस सुरक्षा के तहत लोग विश्वास करके यहाँ आते हैं और हम लोग पूरा हमारे टूरिज़्म के जितने भी ऑफिसर और हम लोग हैं एम्प्लॉय हैं, वो पूरा इस बात का ध्यान रखते हैं गेस्ट को कोई तकलीफ़ ना हो। अब सिस्टम के तहत हमारे द्वारा बुकिंग होती है तो हम करते हैं उसकी।
सुरक्षा की क्या इंतजाम है यहाँ पर? किस तरीके से चेकिंग होती है या किस तरीके से मॉनिटरिंग होती है?
सर, गेस्ट का गेस्ट पूरी ऑनलाइन बुकिंग करा के आते हैं और कुछ गेस्ट डायरेक्ट डायरेक्ट रिसेप्शन पर भी आते हैं, लेकिन जो सिस्टम के नियम हैं उस नियम के तहत हम उनको रूम उपलब्ध कराते हैं। उनके आईडी कार्ड हैं, जो जो भी एंट्री है, उनकी बिलिंग है, वो हम पूरी करते हैं। और जो लोग यहाँ पर ठहरते हैं और उसकी कोई जानकारी, उनको कोई तकलीफ़ है और उसकी जानकारी अगर वो लोग हमको बताते हैं, देते हैं, तो हम ज़रूर सभी लोग मिलके उसके यहाँ पर सारे नंबर लिखे हुए हैं हेल्पलाइन के, वो उसका वो अपना कर सकते हैं, रख सकते हैं पक्ष, हमको बता सकते हैं। इस बिल्कुल पूरी सुरक्षा है यहाँ पर। कोई भी गेस्ट होता है वो हमारा अतिथि है, हम उसकी पूरी सुरक्षा रखते हैं।
उसके अलावा पूरे परिसर में क्या इंतजाम है सुरक्षा के? गार्ड या सीसीटीवी कैमरे किस तरीके से मॉनिटरिंग की जाती है?
यहाँ पर पूरे कैंपस में सीसीटीवी कैमरे हैं और गार्ड भी है।
पूरा स्टाफ उपस्थित रहता है, हम लोग भी मूव करते रहते हैं, रिसेप्शन का स्टाफ है और इंटरकॉम की सुविधा है रूम में। अगर किसी गेस्ट को कोई इस तरह की प्रॉब्लम हो, होती है तो वो हमको इन्फॉर्म करे। आप जैसे पुलिस में भी क्या होता है, जब कोई जाता है कोई कंप्लेंट लेके तभी पुलिस एक्शन लेती है ना। अब रूम के अंदर कोई भी गेस्ट अगर है वो उसके रिलेशन के बारे में हमको पता नहीं होता, तो वो फिर उस रूम में रह के अगर हमको कुछ नहीं बता रहा है तो फिर बड़ा मुश्किल है कि हमें ये समझ पाना। अगर वो बताए और हम कुछ ना करें तो गलत है।
एमपी टूरिज्म की तीन सितारा होटल की यहाँ पर सुविधा है और जो रेप का जो मामला आया है उस पर एमपी टूरिज्म की होटल के जो अधिकारी हैं उनका कहना है कि उनके पास फ़िलहाल कोई जानकारी नहीं है, लेकिन पुलिस ने एफआईआर दर्ज करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और इस पूरे मामले को लेकर यहाँ पर सुरक्षा के और भी पुख्ता प्रबंध करने के दावे किए जा रहे हैं। Vikram Singh Jat, ABP news, Ujjain.